इसी के साथ कुछ और कॉलर शुड़ गए हैं, उसे बात कर लेते हैं, हमारे साथ गनपत भाई जी है, गुजराच से, स्वागत है आपका अज़र ये बताई ए सोनोग्राफिक कराई कुछ टेस्ट कराया है, सोनोग्राफिक मैं इसा कुछ बताए नहीं, ठीक है फिर अज़र देखिए, अपनी मिसस को पांच बार गरम पानी पिलाये, पांच बार गर्म गरम पानी जित्ता उपी सके, ऐसा नहीं बिल्कुल जलता व पी है रोज आना पांच बार और इससे भी अगर कम फाइदा हो तो हर गिलास में एक चमच छोटा चाय का चमच अलो विरा का सिरका डाल के पिलाए पांच बार दिन में मुझे अमीद है जिस दिन से वो शुरू करेंगे उसी दिन से उनकी तबियत ठीक होना शुरू हो गे और एक माह में एक महीने मेरे उनको फाइदा मिलना मुंकिन है नेक्स कॉलर है संगीदा जी दिल्ली से हमारे ैसाथ सवागत है आपका जी आदाब संगीता जी बताईए क्या सवाल है अमर बताईए संगीता जी जी तेंटालीस साल उमर है जब देखिए थाइराइट के मरीज खुब और से मेरी बात सुने के उनका थाइराइट मुकमल तोर पर ठीक होना मुम्किन है कॉपी पैन निकालिए जो लोग भी मेरी बात सुन रहे हैं लिखिए धनिया तीन सो गिराम धनिया साबुत धनिया जो किचन में है दाना वो तीन सो गिराम और आमला ये भी सुका मिलता है सो गिराम मेती सो गिराम और गॉन मौरिंगा एक गॉन है तोड़ा महिंगा आता है सो डेर सो गिराम इससे मिला लिए पाउडर बना लिए खुब बारिक हर चीज अपने घर में पाउडर बनाना और रो मैटेरियल लेना इसका सेवन करें एक चम्मच तीन चार गिराम एक छोटा चाय का चम्मच भरके सुबा खाएं जब आप गुली खाते हैं ना थाराइट की उसके साथ में या उसके बाद में या उससे पहले गरम पानी से खाना शुरू करें दिन में दो बार खाना है ऐसी रात को सोते हैं वक्त अगले महीने से आपका डॉक्तर आपसे कहेगा कि आप ऐसा क्या ले रहे हैं कि आपका थाराइट कम हो राए है आप जब टेस्त करांगे पुरानी और नई reupert मिला लेना आप और फिर हर महीने वो आपकी थायराइट की गोली की प्रोटेंसी कम करेगा गोली कम करता जाएगा और ये जितना मैटेरियल मैंने बताया इसके खत्म होने से पहले आपका ठीक होना मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है आरवी शर्मा जी गाज़ेबाद से हमारे साथ स्वागत है आपका हलो जी आदाब फर्माईए जी जी एज आपकी 60 पिलस है ठीक है ठीक है जी बढ़ी हुई उमर में जादा तर लोगों को प्रॉस्टिड ग्लैंड बढ़ जाते हैं जिससे पिशाब की तकलीफ होती है पिशाब करते हैं तकलीफ होती है या बार बार पिशाब आता है ये अमुमन जादा तर लोगों को होता है इसके फाइदे के लिए आपको गौन मौरिंगा गौन मौरिंगा आदा गिराम रोजाना या किसी को जादे है तब आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम पानी से बगएर चर्वी के दूर से या ऐसी खालें सبजी में मिला लें सालन में अपने मिला लें रोजाना आदे से एक गिराम गौन मौरिंगा खाया करें और आपको फाइदा मुम्किन है चलिए आपको फायदा मुम्किन जरूर है अगर आप ये नुसके अपनाते हैं तो नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं हमारे साथ अनीशा वर्मा जी है जम्मू कश्मीर से स्वागत है आपका है जी जी बताईए अनीशा जी हमसय जी है तो का पनता है निश्चें आती हैं और का पनता है कफा आता है तो दी хотел किशी डाजी तोर पर यहीं अब आने लगा पहले नहीं आता है को बीदाई ले सकते हैं लेकिन जिन लोगों को मुस्तकिल महीनों और सालों से कफ आता है, खासी आती है, बलगम आता है, छीके आती है, उनके अंदर इम्मूनिटी की कमी है, इम्मूनिटी बढ़ाने के लिए आईरवेद और युनानी में पांच-छे महीने लगातार अगर दवा खाते हैं, तो आपको फाय युन आर केर, एक पेस्ट है, ये सुबा निहार मुखाना होता है, सुबा और शाम गरम पानी से, जो शक्स पांच-छे महीने लगातार इसको खाया, इसकी इम्मूनिटी की जरुरत पूरी हो जाती है, आज बगएर इम्मूनिटी का आदमी, बगएर क्या कहते हैं हिंदी म रोग पित्ती रोदक शमता के, इस वक्त आदमी जी नहीं सकता, निकल नहीं सकता गर से, जिसमें ये इम्मूनिटी, ये रोग पित्ती रोदक शमता होगी, बस वही शाग बचेगी, जो लचक जाएगी, तो इम्मूनिटी हर शक्स को बढ़ानी चाहिए अपनी, अगर हमे सेहत के साथ जिन्दा रहना है मतनी जागत है आपका? बश्कार जी जी आदाव अश्वक जी बताएए मेरी वाइस है, मेरी वाइस है उमर है चौवन साल ची और उनको जो है नीद नहीं आती है नीद जो जैसा परिसान है जी छीके और कुछ हो हेल्दी है हाजी? हेल्दी वगएरा है गैस होती है हाँ थाइराइड वगएरा है थाइराइड है ठीक है अच्छे देखिए मैं एक ऐसा नस्खा बता रहा हूं आपको जो इनकी थाइराइड में और बड़ा अच्छा काम करेगा और वो यह है के धनिया जो आपके कीचेन में धनिया है धनिया तीन सो गराम आवला 100 गराम मेती 100 गराम और गौन मॉरिंगा 100-500 गराम इन सब को लेकर पाॉडर बना ले लेकिन सब रौ मैटिर लेना पिछा पिछा आया कुछ भी मतले न अपने घर में पाउडर बनाके थायराइट की गोली भी देना और एक चम्मच सुबा उस थायराइट की गोली के साथ उसके बाद या उससे पहले एक बार देना शुरू करें और यह मैटेरियल जो मैंने आपको बताया है इसके खत्म होने से पहले उनका थाराइड अच्छा होना मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है सोम बाला जी पानी पत से हमारे साथ स्वागत है आपका जी हैलो नीन के लिए मैडम नीन के लिए वैसे इसी से नीन ठीक हो जानी चाहिए रात को सोते वक्त जब आप का सोने का टाइम एक माहौल होता है बत्तिया बुल कर देते हैं बच्चे भी कमरे में सोने को लेट जाते हैं उस वक्त दो चमच दो चमच टी स्पून अलो वीरा का सिरका पानी में डालके उन्हें पिलाया करें बस दो चमच ऐसा गफलत की नीन आएगी और बहुत सुकून मिलेगा और पेट भी बहुत अच्छा रहेगा और लिवर भी बहुत अच्छा रहेगा और बहुत सारे फायदे करता है यह अलो वीरा का सिरका आप इसे इस्तेमाल करें मुझे अमीद है उनको पहले दिन से फायदा होना मुमकिन है तो चलिए यह आप उपचार कर लिजएगा जो देशी नुसके अभी हकीम साहब ने आपको बताए हैं देखीगा पहले दिन से ही फायदा होने लगेगा और फायदा नश्रती आपको होगा और जब फायदा हो जाया तो इसी कारक्रम में आप अपनी फीड़बेक कॉल जरूर दीजेगा चलिए आएए बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका हलो हलो नाम बताईए कहां से बात कर रहे हैं नतुन जे कुमार किया दियार से जी संजे जी बताईए क्या जाणना चाहते हैं नतुन जी नाम है मेरा जी जी है यी हम को प्रेंग्र में समझ्या हैं का मैं खच और दाणा के अज्ट क कर आई हे पेड़की सब कराएं आपको एक ऐसी दवा बता दूं कि अगर आज आप लें तो आज से फाइदा शुरू हो जाए देखने में यह एक लिक्विड है और यह लिक्विड है अलोविरा का सिरका अलोविरा का सिरका दो चमच गरम पानी में मिला कर पिलिया करें रोजाना और बहुत ही ज़्यादा प्राबलम है तो दो चमच शाम को भी पी सकते हैं लेकिन गरम पानी पांच बार पीना है आपको गरम ऐसे गलाज भरके गरम पानी जो चुस्कियां लेक इतना गरम हो जिस दिन से और जिस वक्त से शुरूँ आप करेंगे उसी वक्त से और उसी दिन से आपको फाइदा होना मुम्किन है जी इसके साथ ही नेक्स्ट कॉलर है आर बिहारी जी गाज़ेबाद से हमारे साथ स्वागत है आपका अपना जी प्रश्म कीजी अपना जी जी मैं बात कर रहा हूं विहारी भाई बताईए क्या सवाल है आदाव जनाब आदाव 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 जनाब मेरी 77 है अच्छा मेरी उम्र जाए 77 की है यह इसार मेरे को प्रॉस्टर बढ़ा हुआ प्रिशाब नहीं आता बिल्कुल भी मेरी नली लगा राखी है छेका सब्सक्राइब भी नहीं हो गएंगा ठीक है कि कोई है आपके साम पास में तो लिख ले आपकी समात में सुनने में फर्क हो सकता है दो दवाईयां है जिन लोगों को भी और 70 प्लस लोगों को ज्यादा तर प्रॉस्टेट ग्लैंड बढ़ने की वज़े से या इंफेक्शन की वज़े से ऐसा होता है कैपस्ल पी केर पी फॉर पट्ना कैपस्ल पी केर आप सुबा शाम एक एक कैपस्ल खाइए और एक्रम अठरील आता है या वह लीज है यह जो सिर्का है जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का दिन में दो दो चमच दो बाल लीजे आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है जी चलिए नेक्स्ट कॉलर है सोम बाला जी पानी पत्से हमारे साथ एक बाद फिर से जुड़ गई है स्वागत है आपका मेरी उमर बासट साल है जी जी बताईए मेरे ना सफेद पानी पड़ता है ठीक जो बी इस्तरी या प्रुश उनको सफेद पानी आसान जबान में कहते हैं हमारी जबान में वाइड डिस्चार्ज या धातू का गिरना तरह तरह के जैंस हो या लेडी हो मेल हो या फीमेल हो उनको चाहिए के आदा गिराम गौन मौरिंगा और आदा गिराम इसब गोल की भूसी इनको पीछ लें ऐसे सो सो गिराम खरीद के पाउडर बना लें एक त पाउडर होता है और सो गिराम इससे सो गिराम गौन मौरिंगा ये भी सफध होता है तो एक गिराम दोनों मिल कर पीछ आए करें और एक गिराम सुभा एक गिराम ँद्रम शाम पानी में मिला के बहट चर्बी के दूद में मिला लें आपको उमर अच्छा खास ही crack of ये यँवर यर्फ बच्च या बच्चे हो तो दूद में मिला कर ले सकते चर्बी वाले 34 साल से जाध़्य के हैं वो बगहर चर्बी के दूद नहीं करना पड़ेगा देखे दर्श को एक बात आप लोग को ध्यान में रखनी होगी किसी भी दवाई का अगर आप सेवन करते हैं और आपको जो हकीम सहाब यहाँ पे घरेलू नुसके बताते हैं तो आपको ऐसा नहीं है कि उस दवाई का सेवन नहीं करना है धीरे धीरे कर आप वो दवाईयां छोड़ सकते हैं लेकिन जब आपको अराम मिलना शुरू हो जाए जब आपको राहत मिलना शुरू हो जाए लेकिन एकदम से दवाईयां बिलकुल मत छोड़ियेगा और जिन लोगों को कह दिया गया है कि आपका रोक तब ऑपरेशन से ही ठीक होगा तो एक बार रुख जाए दर्श को एक बार ठहर जाए आप लोग इस कारक्रम से जुड़िये देशी नुस्खे अपनाईये फिर देखेगा क्या पता आपको आपको अपरेशन की जरूरत ही न पड़े इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं बात कर लेते हैं हमारे साथ से स्वागत है आपका अपर जानना चाहते हैं पूजना चाहते हैं बदने एक साइच मैं और फोड़ा सफ चन्य की डाल की वयावर होता है तक दम से बढ़नाता है पानी निकलता है और बड़ी जड़न देता है और लगवक साथ दिन में ठिक भी हो जाता है बहुं ले रहती है और हमारी मेशिट को था तो वो आज भी उपा से तुक ठीक हो गया लिगा अंदर से वो जलन उनको आज भी नहसूस हो रहा है ये कम से कम खेंची का रिज्जा के रहे हैं चीक है हाँ दिखें ये तरह तरह की बाते होती है कोई कहता कि वो नाक फनी आ गई कुछ हो ग चाले से होते हैं बड़ा जलन होती है और वो ठीक भी हो जाते है एंटिमाटिक दवाईयों से फिर भी जलन रहती है तो इसके लिए रखें जैतून का सिर्का जैतून ओलीव को कहते है ये जो जिसका तेल भी आता है ओलीव ओयल तो ओलीव का सिर्का भी आता है हम लोग उस से आसान जबान में जैतून का सिर्का कहते हैं ये अरब मुमालिक में जैतून पैदा होता है यहां भी मिलता है तो जैतून का सिर्का आप रात को वक्त दो चम्मच पानी में मिलाकर रोजाना पिलाया करिए मुझे अमीद है कि उनको फाइदा मुम्किन है